So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होकर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। So good morning, good evening, good morning, <laughs> good night, ठीक है, गुड आफ्टरनून, जो भी टाइम पे आप देख रहे हो। सो ऑफ कोर्स आपको मैंने विश कर दिया अपनी तरफ से। सो गाइस, आज मैं आपके लिए Aquarius Aquarius sun moon rising and north node, मतलब आपकी कुंभ राशि अगर आती है इन सभी चारों साइंस में, तो आपके लिए कैसा रहेगा ये मार्च का month. Okay, so I think कल ही है हमारा मार्च का मंथ स्टार्ट हो रहा है। बाकी जो पेंडिंग राशियाँ हैं वो भी आ जाएंगी आपके लिए। बाकी मैंने फोर फाइव साइंस तो इससे पहले मैं अपलोड कर चुकी हूँ गाइज। ओके, सो अगर आपने नहीं देखे हैं तो आप ज़रूर देख सकते हो, चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। सो स्टार्ट कर लेते हैं आपकी रीडिंग टैरो के थ्रू सबसे पहले। Then सबसे स्टार्टिंग में guys, starting of the month, mid of the month and end of the month आएगा ऐसे, ठीक है। एंड उसके बाद ऑरिकल्स एंड एडवाइस होगी आपके लिए। सो, देख लेते हैं गाइज Aquarius कुंभ राशि कैसा रहेगा आपके लिए ये जो महीना है March month. Okay, so Aquarius sign कैसा रहेगा आपका ये March month. I think मैंने Leo, Libra, Capricorn, I think Virgo and yes one more sign I think Taurus या फिर Aries, मैंने ये राशियां डाली हैं I think, है ना अभी तक। सो, कैसा रहेगा Aquarius कुंभ राशि आपके लिए ये महीना? सो, सबसे पहले three of swords and four of wands आया है एंड यहाँ पे मिड ऑफ द मंथ के लिए आया है मैजिशियन कार्ड। ओके ग्रेट। यहाँ पे आया स्ट्रेंथ है, nice. Mid of the month बहुत अच्छा दिख रहा है मुझे। End of the month, wow amazing sun card. I think first आपकी ही साइन है जिसमें आया है अभी तक तो। फाइव ऑफ स्वॉर्ड्स है यहाँ पे and bottom of the deck star and middle energies knight of pentacles. Wow great guys, great. थोड़ा सा स्लो मंथ रहने वाला है आपके लिए, बट जो भी होगा आपको हीलिंग प्रोवाइड करेगा ये मंथ। ओके, थर्ड मंथ है ये एंड ऑल्सो आपकी हर एक इच्छा पूरी करने की ये पावर देगा आपको एंड ताकत दे रहा है आपको एंड खुद भी आपकी इच्छाएं पूरी कर रहे हैं यूनिवर्स। ओके डिवाइन। सो ये मंथ आपके विशेष फुलफिलमेंट के लिए अच्छे हैं, आपकी हीलिंग के लिए अच्छा है ये महीना। ओके, सो ये एनर्जीज यहाँ पे मुझे दिख रही हैं guys. Okay, so and also one more thing guys, अगर आपको कमिटमेंट चाहिए या ऐसी कोई money चाहिए कि हाँ टिके money आपके पास है ना, अगर आई है तो गाइज उसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है, ठीक है। मतलब स्लो स्पीड में money आपकी तरफ आएगी, बट यस आएगी ज़रूर। Aquarius कुंभ राशि, अगर आपके sun moon rising and north node में Aquarius आता है तो आपके लिए राशि है। ओके, रीडिंग है।
सो, यहाँ पे है guys three of swords starting of the month के लिए एंड फोर ऑफ वॉन्ड्स है यहाँ पे। सो Aquarius कुंभ राशि वालों, सबसे पहली चीज़ तो ये मुझे दिख रही है कि आप लोग कहीं ना कहीं से हर्ट हो चुके हो। अभी इस टाइम किसने फरवरी में आपको हर्ट किया या अभी हो चुके हो हर्ट, या स्टार्टिंग ऑफ द मंथ में आपको किसी वजह से आपका दिल, दिल दुख सकता है। ओके सो गाइस ऑल्सो मैं यहाँ पे ये देख पा रही हूँ, जिस भी चीज़ के लिए आप हर्ट हुए हो, जिस भी चीज़ में आप बैलेंस नहीं बना पा रहे हो चीज़ों में, या आपकी पर्सनल, प्रोफेशनल एंड ऑल्सो आपकी, अ, लाइक लव लाइफ हो सकती है जिसमें आप बैलेंस नहीं बना पा रहे हो, तो बट यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि थोड़े टाइम के लिए ही है, परमानेंट नहीं है ये सब चीज़ें। ओके, ये जस्ट टेम्प्रेरी आपको हर्ट हुआ है। ये गाइस आगे जाकर अगर रिश्ता है चाहे करियर है, ये कमिटमेंट में या फिर ये रिश्ता या फिर करियर आपका स्टेबिलिटी की तरफ बढ़ रहा है। फोर ऑफ वॉन्ड्स है, मैं यहाँ पे ये भी देख पा रही हूँ किसी की शादी भी यहाँ पे आप अटेंड करते हुए दिख रहे हो यहाँ पे, अ, स्टार्टिंग ऑफ द मंथ में। ओके, एक से लेके दस तारीख के बीच में किसी ना किसी की शादी हो सकती है आपके रिलेटिव्स में, कहीं ना कहीं आप किसी की शादी उसकी अटेंड कर रहे हो या आपकी शादी है तो कहीं ना कहीं आपको हर्ट हो रहा है कि आपको अपना घर छोड़ के जाना पड़ रहा है, but yes you are happy right now. So also guys, mid of the month अगर देखूँ मैं आपका, यहाँ पे है मैजिशियन एंड स्ट्रेंथ कार्ड है, तो मिड ऑफ द मंथ बहुत स्ट्रॉन्ग आपके लिए मेजर एनर्जीज लेकर आ रहा है, मेजर शिफ्ट्स आपकी लाइफ में आते हुए दिख रहे हैं, अलाइनमेंट में आप दिख रहे हो, आप अपनी एनर्जीज को बैलेंस में लेकर आते हुए दिख रहे हो मिड ऑफ द मंथ में। अ, कहीं ना कहीं अगर आपको स्ट्रेंथ चाहिए तो वहाँ पे आपको स्ट्रेंथ प्रोवाइड की जा रही है यूनिवर्स डिवाइन की तरफ से। एंड ऑल्सो मैं ये भी देख पा रही हूँ आपकी इंट्यूशन बहुत हाईली वर्क करते हुए दिख रही है, आपकी इंट्यूशन पे भी आप काम कर रहे हो। अगर कुछ आप मैनिफेस्ट करना चाहते हो तो मिड ऑफ द मंथ बहुत अच्छा टाइम रहेगा, चाहे वो करियर है, चाहे अपने लिए स्ट्रेंथ मांगनी है आपने, है ना, अ, अपनी लाइफ में कुछ पाने के लिए आपको चाहिए कुछ, है ना, तो ऑफ कोर्स वो आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया जा रहा है। एंड ऑल्सो अगर आप लोग डॉक्टर हो तो गाइस डॉक्टर के पा-, अ, आपकी स्ट्रेंथ बढ़ते हुए दिख रही है। अगर आप, मैं यहाँ पे ये भी देख पा रही हूँ आप किसी डेंटिस्ट के पास भी जा सकते हो, बट ये अच्छी एनर्जीज हैं यहाँ पे, आपको पॉजिटिव ही उसके रिजल्ट्स मिलने वाले हैं। एंड आपके लिए बहुत अच्छा, अगर आप डॉक्टर हो तो बहुत पीसफुली आपका ये मिड ऑफ द मंथ जाता हुआ दिख रहा है। सो गाइस यहाँ पे एक और चीज़ मुझे दिख रही है, यहाँ पे इन्फिनिटी का साइंस दो बार है, यहाँ पे भी आप इन्फिनिटी देख सकते हो, यहाँ पे भी आप मैजिशियन के सिर पे भी देख सकते हो, ठीक है। सो इन्फिनिटी की एनर्जीज आपकी तरफ आना चाहती है, इन्फिनाइट Blessings आपकी तरफ इस मिड ऑफ द मंथ में आप रिसीव करने वाले हो। ओके, जेमिनाई एंड Leo राशि बहुत इंपॉर्टेंट हो सकती है आपके लिए मिड ऑफ द मंथ में। Aquarius साइन ओवरऑल आपके लिए यहाँ पे इम्पोर्टेंट हो सकता है।
अगर मैं देखूँ guys end of the month की एनर्जीज, सो ये हैं आपके लिए सन कार्ड एंड ऑल्सो यहाँ पे है फाइव ऑफ स्वॉर्ड्स। ये शो करते हैं गाइस आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं अगर आप क्लियर थॉट्स आपके नहीं हैं, क्लैरिटी नहीं है आपको उस जगह पे, तो गाइस आपको क्लैरिटी मिलते हुए दिख रही है। अगर आपको लग रहा है आपके लड़ाई झगड़े हो रही हैं तो वहाँ पे गाइस आपको रिलीफ मिलेगा, आपको वहाँ पे हैप्पीनेस प्रोवाइड की जाएगी। अगर आप एंड वो वैसे भी मैं आपको बता दूँ, लड़ाई झगड़े से दूर रहना, बचकर रहना हो सकती है इस एंड ऑफ द मंथ में। ओके, March मंथ आपके लिए अच्छा दिख रहा है। ओवरऑल एनर्जीज अगर मैं देखूँ बहुत अच्छी हैं, बहुत अच्छी। बस स्टार्टिंग ऑफ द मंथ में कहीं ना कहीं किसी ने आपको हर्ट कर दिया, उस वजह से आप हर्ट हो, थोड़ा सा दुखी सा है मन, है ना, या अकेले फील कर रहे हो, कुछ तो है यहाँ पे, है ना। And end of the month में थोड़ा सा फाइव ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जीज हैं, किसी ना किसी से झगड़ा हो सकता है, लड़ाई हो सकती है, सो उससे बचकर रहना है आपको, खुद ही पीछे हो जाना है अगर कोई लड़ भी रहा है, क्योंकि ये तो डेस्टिनी है, है ना, इसमें होना है जो होना ही है, तो थोड़ा सा पीछे हो जाना, रिलैक्स रहना, एनर्जेटिक रहना। Okay, and I send you love. Okay, I please receive that love. So because मुझे ऐसा लग रहा है आपको अगर हर्ट हुआ है तो प्लीज़ मैं आपको प्यार देना भेज रही हूँ यहाँ पे। ओके, सो बहुत सारा प्यार आपको, बहुत सारे ब्लेस-, Blessings, बहुत सारे हग्स आपको। सो खुशियाँ यहाँ पे आपके लिए एंड ऑफ द मंथ में आने वाली हैं। ओके, सो ये थी आपकी ये वाली रीडिंग जो टैरो के थ्रू। इसके बाद हम आपके लिए अब गाइडेंस देख लूँगी, जस्ट टू कार्ड्स लूँगी मैं। ओके, सो आपके लिए क्या गाइडेंस है इस मंथ के लिए, ओवरऑल मंथ के लिए, just two cards I want. So अगर आपने लाइक नहीं किया इस रीडिंग को तो लाइक कर लो, सब्सक्राइब भी कर लो चैनल को, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो, सो that आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशंस मिलते रहें। पर्सनल रीडिंग अगर आपको लेनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। ओके, एंड ऑल्सो या फिर ऊपर आप जहाँ मेरी पिक लगी है ना चैनल के होम पेज पे देखना, तो वहाँ से आप इंस्टाग्राम का लिंक देख रहा, देख पा रहे होगे, वहाँ क्लिक करना, सीधा वहाँ पहुँच जाओगे, फॉलो कर लेना एंड ऑल्सो मैसेज कर देना। ओके, सो यहाँ पे है community, goddess of the moon, contract. यहाँ पे ऐसा कुछ दिख रहा है कि अगर आपके भाई बहनों के साथ कोई ना कोई कॉन्ट्रैक्ट हो रखा है, वो यहाँ पे आगे आ सकती है बात किसी ना किसी चीज़ में। आपके फ्रेंड्स के साथ आप बातचीत करते हुए दिख रहे हो, पुराने फ्रेंड्स के साथ मिल सकते हो, मीटिंग हो सकती है आप दोनों सभी का, ठीक है, गेट टुगेदर में जा सकते हो आप, सेलिब्रेशंस दिख रहे हैं, थ्री ऑफ कप्स की एनर्जीज हैं। एंड यहाँ पे ये भी दिख रहा है कॉन्ट्रैक्ट, कहीं ना कहीं लॉ से रिलेटेड अगर आपका इस मंथ में कोई काम है तो वो यहाँ पे कंप्लीट होता हुआ दिख रहा है, उसमें आपको विक्ट्री मिलते हुए दिख रही है, आपको डिवाइन विक्ट्री दिलवाते हुए दिख रहा है, डिवाइन इंटरवेंशन यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ आपके लिए।
एंड ऑल्सो मैं ये भी देख पा रही हूँ, अगर आपको नेम फेम चाहिए तो वो भी आपको इस मंथ में दिख रहा है। ओके, सेवन नंबर फिफ्टी टू, सिक्स नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, ट्रिपल सेवन आपको बहुत दिख सकता है इस मंथ में, तो आपके लिए मैसेज है। ओके, सो अब मैं आपके लिए ना जस्ट गाइडेंस ले लूँगी यूनिवर्स की तरफ से, आपको क्या डिवाइन गाइडेंस देना चाहते हैं। सो आई फील आपको अच्छी लगी होगी रीडिंग, है ना। सो, आपके sun moon rising and north node की भी देख लेना अगर आपको देखनी है। अभी मैं डाल रही हूँ जस्ट, ये आई थिंक सिक्स साइन है हमारा Aquarius कुंभ राशि। सो, यहाँ से देख लेते हैं। ओके, सो गाइस सच का साथ दो, तभी यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट कार्ड आया था, सच सच बोलो, सच का साथ दो एंड स्टैंड स्ट्रॉन्ग। आपको ये गाइडेंस दी जा रही है, stand strong for yourself. Okay, focus on your purpose, release for the release the fear of persecution and speak your truth. Okay, आपको यही बोला जा रहा है, सच बोलो, सच का साथ दो, stand strong. Okay, and focus करो अपने पर्पस के ऊपर, आपका लाइफ का क्या पर्पस है, खुशियां हैं, डर को जीतने की कोशिश करो, डर से डरो मत, ठीक है, कि आपको कोई डरा रहा है। एंड एंड ऑल्सो डाउनलोड्स आपको बहुत ज़्यादा होने वाले हैं इस मंथ में, ट्रुथ आपके सामने रिवील होते हुए दिख रहे हैं। Deep insights are coming from heaven and astral realm. Okay, so guys, like this reading, subscribe to my channel, bell icon को दबा देना, ऑल पे सेट कर देना। अभी के लिए इतना ही। हर हर महादेव, राधे राधे। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे डीएम कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे। Okay, bye guys.